दोस्तों, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, झारखंड में पिछले 24 घंटों में मिले मात्र 12 नए पॉजिटिव मरीज। शनिवार सुबह तक पिछले 24 घंटों में झारखंड के 21 जिले कोरोना मुक्त मिले। इन जिलों में इस दौरान कोई नया मरीज नहीं मिला, जबकि झारखंड में इस महामारी के 12 नए संक्रमित मिले हैं। बताया गया है कि इन 12 नए मरीजों में सबसे अधिक झारखंड की राजधानी रांची से ही 10 लोग हैं। देवघर और जामताड़ा से एक एक नए मरीज की पहचान हुई है। केंद्रीय मंत्री श्री अर्जुन मुंडा ने किया पीएम उज्ज्वला योजना टू का शुभारंभ। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने कुचाई व खरसावां में प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना टू का शुभारंभ किया। मौके पर विभिन्न गांवों से आई महिलाओं में रसोई गैस का वितरण किया गया। इस दौरान मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा कि गांव की गरीब महिलाओं को होने वाली कठिनाइयों को समझते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चरणबद्ध तरीके से योजनाएं चला रहे हैं। गांव की महिलाओं को प्रदूषण मुक्त जीवन देने और गरीबों के जीवन स्तर के ऊंचा करने के लिए भारत सरकार कई कार्यक्रम चला रही है। सीएम हेमंत सोरेन की अगुवाई में झारखंड के नेता अमित शाह से आज करेंगे मुलाकात। जातीय जनगणना और सरना धर्म कोड के मुद्दे पर आज मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के नेतृत्व में सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल दिल्ली में गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात करेगा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन तीन दिवसीय दिल्ली दौरे पर शनिवार को विशेष विमान से दिल्ली रवाना हुए। आज शाम चार बजे मुख्यमंत्री की अगुवाई में सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल गृह मंत्री अमित शाह से मिलेगा। इस दौरान उन्हें जातीय जनगणना और जनगणना में सरना धर्म कोड को शामिल करने की मांग से संबंधित ज्ञापन सौंपा जाएगा। झारखंड में होगी पचहत्तर हजार प्राइमरी टीचरों की बम्पर भर्ती। झारखंड के प्राइमरी एवं मिडिल स्कूलों में लगभग पचहत्तर हजार टीचर्स की नियुक्ति की कवायद शुरू कर दी गई है। इसके लिए नए पद सृजन के साथ साथ नियुक्ति नियमावली में संशोधन की तैयारी चल रही है। जितने पदों पर नियुक्ति होगी उनमें वर्ष 2015-16 में नियुक्ति के बाद रिक्त रह गए पद भी शामिल हैं। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने से पहले शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित करने पर विचार कर रहा है। हालांकि इस पर अभी अंतिम फैसला नहीं हुआ है। यदि इस पर सहमति नहीं बनी तो शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित करने से पहले भी नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की जा सकती है। आपको बता दें कि झारखंड में शिक्षक पात्रता परीक्षा अभी मात्र दो बार वर्ष 2012 और 2016 में हुई है।
दिल्ली में बन रहे नए झारखंड भवन का मुख्यमंत्री ने किया निरीक्षण। मुख्यमंत्री श्री हेमंत सोरेन ने शनिवार को गोल मार्केट नई दिल्ली में बन रहे नए झारखंड भवन का निरीक्षण किया। उन्होंने अपने प्रवास के दौरान वहां उपस्थित अधिकारियों को इस संदर्भ में उचित दिशा निर्देश भी दिए। आपको बता दें कि 19 जनवरी 2016 को तत्कालीन मुख्यमंत्री रघुवर दास और तत्कालीन राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने इसका शिलान्यास किया था। भवन का क्षेत्रफल लगभग एक एकड़ में फैला हुआ है। मुख्यमंत्री अभी दिल्ली दौरे पर हैं। वे वहां गृह मंत्री अमित शाह की अध्यक्षता में होने वाली मुख्यमंत्रियों की बैठक में हिस्सा लेंगे। एसएससी ने 25 अक्टूबर तक 3241 पदों के लिए मांगा आवेदन। केंद्र सरकार के 271 विभागों में रिक्तियों को भरने के लिए स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी एसएससी ने वैकेंसी निकाला है। इसके लिए एसएससी ने पोस्ट फ़ेज़ 2021 के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है, जिसके बाद 24 सितंबर से रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। एसएससी इस भर्ती अभियान के तहत 3261 पदों के लिए उम्मीदवारों का चयन करेगा। एक कैटेगरी के पद के लिए उम्मीदवारों, जी हाँ उम्मीदवार एक बार आवेदन कर सकेंगे। उम्मीदवार इस भर्ती से संबंधित विशेष जानकारी एसएससी की आधिकारिक site ssc.nic.in पर ले सकते हैं। दोस्तों, बड़ी खबर सामने आ रही है, किसानों को सरकार देगी पंद्रह लाख रुपए की मदद। किसानों की आय बढ़ाने के लिए सरकार नया कृषि बिल लाने की तैयारी कर रही है। इसी बीच सरकार किसानों को एक बड़ा तोहफा देने जा रही है और इसके तहत सरकार किसानों को पंद्रह लाख रुपए दे रही है। सरकार ने पीएम किसान एफपीओ स्कीम की शुरुआत की है। इस स्कीम के तहत फार्मर्स प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन को पंद्रह लाख रुपए दिए जाएँगे। देश भर के किसानों को नया कृषि बिजनेस शुरू करने के लिए सरकार की ओर से वित्तीय सहायता दी जाएगी। इस स्कीम का लाभ लेने के लिए 11 किसानों को मिलकर एक ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी बनानी होगी। इससे किसानों को कृषि से संबंधित उपकरण या फर्टिलाइजर्स, बीज या दवाएँ खरीदने में भी काफ़ी आसानी होगी। अखिल भारतीय फार्मासिस्ट एसोसिएशन के कार्यक्रम में मंत्री बन्ना गुप्ता हुए शामिल। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री श्री बन्ना गुप्ता ने कहा, कोरोना काल में फार्मासिस्ट के लोगों ने अपनी जिम्मेदारी का निष्ठापूर्वक निर्वहन किया है, इसके लिए उन्हें नमन करता हूँ। उन्होंने कहा, साकची बारी मैदान क्लब हाउस में आयोजित अखिल भारतीय फार्मासिस्ट एसोसिएशन के द्वारा आयोजित फार्मासिस्ट दिवस के कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुआ।
30 सितंबर को होगी झारखंड कैबिनेट की बैठक। झारखंड कैबिनेट की बैठक 30 सितंबर को बुलाई गई है। यह बैठक प्रोजेक्ट भवन सभागार में शाम चार बजे आयोजित होगी। बैठक में बेहद महत्वपूर्ण फैसले लिए जाने की संभावना है। बैठक में नियोजन नीति, राजधानी के कांटाटोली फ्लाईओवर निर्माण के रिवाइज एस्टीमेट की स्वीकृति, मंत्रियों के बंगला निर्माण सहित अन्य सड़क पुल निर्माण को स्वीकृति दी जा सकती है। बैठक के लिए सभी विभागों से प्रस्ताव मांगे गए हैं। दोस्तों, बड़ी खबर सामने आ रही है। देश में फिर तीन लाख के पार पहुँचे कोरोना के सक्रिय मामले। देश में कोरोना संक्रमण के सक्रिय मामलों की संख्या फिर तीन लाख से अधिक हो गई है। पिछले 24 घंटे के दौरान 1280 सक्रिय मामले बढ़े और इनकी संख्या तीन लाख एक हजार चार सौ बयालीस हो गई है, जो कुल मामलों का शून्य दशमलव नौ शून्य फीसद है। देश में सबसे ज़्यादा कोरोना के नए मामले केरल से आ रहे हैं। पिछले 24 घंटों के दौरान केरल में सोलह हजार से ज़्यादा नए मामले सामने आए हैं। शनिवार शाम को राज्य के स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटों में सोलह हजार छह सौ इकहत्तर नए मामले सामने आए हैं और 120 लोगों की मौत हुई है और अब चौदह हजार दो सौ बयालीस लोग संक्रमण से ठीक हुए हैं। केरल में अभी एक लाख पैंसठ हजार एक सौ चौवन कोरोना के सक्रिय मामले बने हुए हैं। वहीं केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार बीते एक दिन में उनतीस हजार छह सौ सोलह नए मामले मिले हैं और दो सौ नब्बे और लोगों की मौत हुई है। पिछले दो दिनों की तुलना में नए मामलों की कुछ कमी आई है, लेकिन ठीक होने वाले मरीजों की संख्या भी घटी है। आपको बता दें कि पिछले दो दिनों में तीस हजार से अधिक नए मामले मिल रहे हैं। अगले 12 घंटे इन राज्यों के लिए बेहद कठिन तबाही मचा सकता है चक्रवाती तूफान। भारत में एक बार फिर कोरोना वायरस संकट के बीच तटीय राज्यों पर चक्रवात का खतरा मंडराने लगा है। भारतीय मौसम विभाग ने शनिवार को उत्तरी तटीय आंध्र प्रदेश के जिलों और ओडिशा के दक्षिणी हिस्सों में समुद्री चक्रवात की आशंका जताते हुए साइक्लोन अलर्ट किया है। अपने लेटेस्ट अपडेट में आईएमडी ने कहा कि बंगाल की खाड़ी के ऊपर एक लो प्रेशर का एरिया बनाया गया है। जी हाँ, बन गया है, जिसके कारण से अगले 12 घंटों में एक चक्रवाती तूफान में तेज होने की संभावना है। गौरतलब है कि पिछले साल भारतीय तटों पर एक के बाद एक कई समुद्री चक्रवातों ने तबाही मचाई थी। साल 2020 में बंगाल की खाड़ी ने तीन चक्रवाती तूफान उत्पन्न हुए, जबकि अरब सागर में दो चक्रवाती तूफान आए। अब इस वर्ष भी भारतीय मौसम विभाग ने ए साइक्लोन को लेकर अलर्ट जारी कर दिया गया है।
आयुष्मान भारत योजना के तहत कई डिजिटल सेवाएं लॉन्च। आयुष्मान भारत के तहत लोगों का इलाज फ्री में किया जाता है। अब तक दो दशमलव दो करोड़ लोगों को मिला फ्री इलाज योजना के तहत कई अन्य सेवाएं भी शुरू। केंद्र ने अपनी सबसे बड़ी स्वास्थ्य योजना आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना में विस्तार किया है। सरकार ने इस योजना के तहत hospital help desk, kiosk, beneficiary facilitation agency, PMJAY command centre और नज यूनिट जैसी अतिरिक्त सेवाएं शुरू की हैं। योजना को लागू करने वाली एजेंसी राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण प्राधिकरण का उद्देश्य लाभार्थियों के लिए योजना की स्वास्थ्य सेवाओं का लाभ उठाना आसान बनाना है। आयुष्मान भारत योजना के 23 सितंबर को तीन साल पूरे हुए हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री मनसुख मंडाविया ने कहा है कि आयुष्मान भारत योजना ने पिछले तीन वर्षों में दो दशमलव दो करोड़ से अधिक लोगों को सुदूर क्षेत्रों में रहने वाले लोगों की सेवा की है। उन्होंने कहा कि भारत का लक्ष्य स्वास्थ्य सेवा क्षेत्र में डिजिटल टेक्नोलॉजी का लाभ उठाते हुए सेवाओं के वितरण को सुचारू, मजबूत, त्वरित और कुशल बनाना है। दसवीं पास के लिए रेलवे में नौकरी का मौका नहीं देनी होगी कोई परीक्षा। Indian railway Chittaranjan locomotive works में चार सौ बानवे अप्रेंटिस पदों पर भर्ती करेगा। आधिकारिक अधिसूचना के अनुसार machinist, electrician, welder, fitter, turner, painter और एसी मैकेनिक सहित विभिन्न पदों के लिए भर्ती प्रक्रिया शुरू हो गई है। सभी इच्छुक और योग्य उम्मीदवार आधिकारिक website apprenticeship India dot O R G के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। अप्रेंटिस भर्ती के लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि तीन अक्टूबर है। जो उम्मीदवार इस भर्ती के लिए आवेदन करना चाहते हैं, उनके पास मान्यता प्राप्त संस्थान से आईटीआई परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए और संबंधित ट्रेडों में प्रमाण पत्र होना चाहिए। उन्हें council of board of school education in India द्वारा किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से कक्षा दस या समकक्ष उत्तीर्ण होना चाहिए।